ट्रेनिंग में बेसिकली क्या सिखाते हैं, एक तो आपका नॉलेज इंक्रीज करते हैं, ठीक है, जो भी आप प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं। अगर आप फॉर सेल्स फोर्स और सेल्स मैनेजमेंट की अगर हम बात कर रहे हैं और अगर हम उस कंपनी में आ रहे हैं तो ट्रेनिंग किस चीज की देंगे, उस प्रोडक्ट को बेचने की, कट टू कट। दूसरी चीज, आपका प्रोडक्ट नॉलेज इंक्रीज करेंगे उस पर्टिकुलर काम को करने के लिए और आपके स्किल्स को आ, वो करेंगे, अगर है तो आपके स्किल्स को और डेवलप करेंगे, ठीक है। दूसरा देखो इसमें क्या लिखा है, the program should particularly concentrate on understanding the behaviour of different kinds of people. Sales में ना सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है, आपको ना ट्रेन किया जाता है लोगों के बिहेवियर के लिए। ऐसे ऐसे लोग मिलते हैं कि आप उनकी क्वेरीज को कैसे सॉल्व करेंगे। तो जो एक्सपीरियंस्ड पर्सन होते हैं, जो लोग आपको ट्रेनिंग देते हैं, तो आपको हर टाइप की ट्रेनिंग देंगे कि लोगों के इस टाइप के लोग मिलते हैं, इस टाइप का बिहेवियर होता है और आपको उन सबसे डील करना है। तो ट्रेनिंग में बेसिकली ये भी होता है। नेक्स्ट देखो उसमें क्या लिखा है, देखो ऑब्जेक्टिव्स क्या लिखा है, वेरियस टाइप्स ऑफ आपका अप्रोच क्या होगा उनको डील करने का, और दूसरा कि वो फर्म, फर्म की क्या पॉलिसी है। तो इस ट्रेनिंग पीरियड में ना आपको ये भी समझाया जाता है कि इस फर्म की क्या पॉलिसी है और ये फर्म कैसे काम करती है। तो ये नीड था, ऑब्जेक्टिव था। अब यहाँ पर देखो मेथड्स, अब अपन मेथड स्टार्ट करेंगे। यहाँ उसके पहले ना एक प्रोसीजर देखो कि कैसे स्टार्ट होता है। Procedure of sales training program, एक ट्रेनिंग प्रोग्राम को कैसे प्लान किया जाता है या कैसे एक डिसाइड किया जाता है। Procedure of sales training program, इसमें फर्स्ट रहता है प्रोसीजर में स्टेप वन बोल सकते हैं। फर्स्ट स्टेप क्या बोलता है इसमें, ट्रेनिंग नीड्स, मतलब हम किस टाइप के एम्प्लॉय को ट्रेनिंग दे रहे हैं तो उसकी नीड क्या है। अब अपन हर किसी को मैनेजरियल लेवल की ट्रेनिंग नहीं देंगे, या कोई क्लैरिकल लेवल का है तो उसको मैनेजर की, या मैनेजर को क्लैरिकल की नहीं, टाइम वेस्ट मनी वेस्ट है ना। तो इसलिए हमको सबसे पहले डिटरमाइन करना है कि किस टाइप की ट्रेनिंग नीड देनी है, किस टाइप का प्रॉब्लम है सामने वाले का और उसका सॉल्यूशन क्या है। तो सबसे पहले हमको ट्रेनिंग नीड पता करनी है। उसमें वो उसके लिए तीन टाइप का एनालिसिस किया जाता है, किसी भी थ्री टाइप ऑफ एनालिसिस, ठीक है।
पहला क्या किया जाता है इसमें, ऑर्गेनाइजेशनल एनालाइज किया जाता है कि उस ऑर्गेनाइजेशन में क्या रिक्वायरमेंट है उस पर्सन की, उसके अकॉर्डिंग ही उसको ट्रेनिंग दी जाएगी। नेक्स्ट क्या करते हैं इसमें, ऑपरेशंस एनालाइज। ऑपरेशन मतलब किस टाइप का ये काम करेगा। देखो कोई भी इंसान कहीं पे भी काम करे, चाहे फील्ड वर्क करे या जो भी, तो उसको पेपर वर्क करना पड़ता है। तो एक ऑर्गेनाइजेशन में लोगों के साथ कैसे रहना है उस टाइप की ट्रेनिंग। सेकंड ऑपरेशन, जब वो फील्ड में उतरेगा, जब वो काम करने के लिए निकलेगा तो उसको उसका क्या काम है, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग, उसके बिहेवियर के अकॉर्डिंग कैसे लोग उसको मिलेंगे, उसको क्या काम करना है वो। फिर उसके बाद कौन सा एनालाइज किया जाता है, मैन एनालिसिस। मैन एनालिसिस में क्या करते हैं, सामने वाले का रिव्यू करते हैं, नॉलेज को रिव्यू जो ऑलरेडी उसके पास है उसको देख के उसमें कितना और इम्प्रूव करने की जरूरत है, review the knowledge and skills. Man analysis मतलब खुद जिसको ट्रेनिंग दी जा रही है उसका, और, और उसमें क्या ऐसा करें कि वो ऑर्गेनाइजेशन में और कंट्रीब्यूट कर सकें, कंट्रीब्यूट the organisation. Next इसमें देखो, जैसे ही ये डिसाइड हो जाता है ये तीन पॉइंट्स, फर्स्ट स्टेप में हमको ट्रेनिंग नीड पता करनी होती है किस टाइप की, और उसके लिए तीन टाइप का एनालाइज लगता है, ऑर्गेनाइजेशनल, सेकंड ऑपरेशनल और तीसरा मैन एनालाइज। जैसे ही ये पता चल जाता है कि किसको कब कहाँ और कैसे देनी है, कि ऑब्जेक्टिव्स क्या होगा, तो अब डिसाइड करना है कि कब कहाँ और कैसे देनी है। तो फर्स्ट स्टेप से पता चलता है training objective. In short, in short we determine training objective. अब सेकेंड स्टेप क्या हो जाता है अपना इसमें, कब कहाँ कैसे और किसको ट्रेनिंग देनी है और कितनी देनी है। तो सेकेंड स्टेप में हो जाता है अपना प्रिपरेशन ऑफ ट्रेनिंग इंस्ट्रक्शंस। इसमें क्या पता चलता है, when, Whom, how and by whom, और कौन उनको ट्रेनिंग देगा, तो ये सब इसमें पता करते हैं। इसके बाद थर्ड स्टेप क्या हो जाता है, थर्ड स्टेप में पता चलता है जो ट्रेनिंग प्रोग्राम होगा, development of in consultation with line executives, in consultation with line executives. Line executives क्या होता है, कोई बताएगा क्या होते हैं एग्जीक्यूटिव्स? देखो ट्रेनिंग, uh, समटाइम्स डिपार्टमेंट वाइज होगी, कभी परचेज से निकल के सेल्स में गए, सेल्स से प्रोडक्शन में गए, प्रोडक्शन से मार्केटिंग पे गए अपन। तो वैसे ही आजकल मार्केटिंग में भी ना बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं, रिसर्च हो गई, पर्सनल सेलिंग हो गई, सेल्स हो गई, तो बहुत सारा उसमें रहता है, पैकेजिंग अलग रहता है उनका, लेबलिंग डिपार्टमेंट अलग रहता है। तो हर किसी डिपार्टमेंट वाइज जो ट्रेनिंग्स होती हैं तो उनको लाइंड अप करने के लिए भी एक लाइंड एग्जीक्यूटिव्स होता है। बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन में एक अलग से एक पर्सन रहता है उसमें, या एक मैनेजर बोल सकते हैं उसको, तो वो लाइंड अप करता है ट्रेनिंग प्रोग्राम को। उनको पता होता है कि कब कैसे क्या करना है, तो ये पार्टिसिपेट करते हैं। जो लाइन मैनेजर्स होते हैं, मतलब लाइंड अप करना चीजों को, वो पार्टिसिपेट करते हैं एक्टिवली, और वो फॉर्मुलेट भी करते हैं और इम्प्लीमेंट भी करवाते हैं ट्रेनिंग प्रोग्राम्स। वो अपने अकॉर्डिंग शेड्यूल बनाएँगे, शेड्यूल बना के उसको इम्प्लीमेंट करवाएँगे। डाउट है यहाँ तक किसी को? Chandravati, makeup of training programme. देखो मेकअप ऑफ ट्रेनिंग प्रोग्राम में जो सिंपल सा क्या होता है उसमें जो एडमिनिस्ट्रेशन है और जो उसके जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो आते हैं। हर ट्रेनिंग प्रोग्राम में देखो ट्रेनीज होते हैं, ट्रेनर्स होते हैं, इंस्ट्रक्टर्स होते हैं, ट्रेनिंग मटेरियल होता है, किस टाइप की जॉब के लिए किस टाइप की ट्रेनिंग देनी है। कभी कभी फिजिकल ट्रेनिंग देनी पड़ती है या कभी कभी नोट्स बनवा के उनका एग्जाम लिया जाता है। तो मेकअप ऑफ ट्रेनिंग प्रोग्राम कितने लेंथ का होगा, कभी कभी ट्रेनिंग आवर्स वाइज डिसाइड होती है, फाइव आवर्स की ट्रेनिंग होगी, टू आवर्स का थ्योरीज होगा, थ्री आवर्स का प्रैक्टिकल होगा। तो ये होगा मेकअप, मतलब क्या कैसे होगा उसका पूरा एक समझ लो आपको क्या बोलते हैं उसको, आपका एक टाइम टेबल, एक शेड्यूल बनाना। In short makeup of training program में क्या डाला जाता है, आपका ओवरऑल शेड्यूल डाला जाता है, schedule of training program. Next इसके बाद क्या आ जाता है, इवेल्युएशन। जब आपका ट्रेनिंग हो जाता है तो इवेल्युएट किया जाता है। इवेल्युएट में क्या होगा, आपने क्या सीखा और कंपनी के क्या स्टैंडर्ड्स थे और आपने क्या स्कोर अचीव किया, तो इवेल्युएट होगा। Evaluation of effectiveness of training programs, evaluation of effectiveness of training program. आपके ऊपर कभी-कभी एक्स्ट्रा सुपरविजन देंगे या कभी आपको कोई बाहर का टास्क देंगे परफॉर्म करने के लिए, तो उस बेस पे आपके ऊपर क्या रहेगा, इवेल्युएशन होगा। अब नेक्स्ट देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट, देखो एग्जाम में मैंने बताया कि इसमें से दो क्वेश्चन ही अच्छे से प्रिपेयर करना है, एक नीड और एक वेरियस मेथड्स। इसके पहले मैंने नीड्स बताया था लास्ट क्लास में, अब देखो methods, various methods of training for sales force. ठीक है, कौन कौन से तरीके होंगे methods of training for sales force. पहला देखो लेक्चर्स, लेक्चर्स के थ्रू ट्रेन कर सकते हैं, बहुत फास्ट सोर्स होता है। ठीक है, जब इसका कॉलम बना के करना एग्ज़ाम में, जैसे बुक में दिया है आप लोगों के, एक पर्पस फिर एडवांटेजेस और रिक्वायरमेंट्स। तो देखो इसका मेन पर्पस क्या होता है लेक्चर्स का, जब हमको इन्फॉर्मेशन देनी है सिर्फ़ और नॉलेज देना है। बहुत फास्ट तरीके से होता है, बहुत कम्युनिकेशन रहता है इसमें, फास्ट रहता है लेक्चर्स के थ्रू, और तुरंत तुरंत क्या होता है सामने वाला जो रहता है उसकी क्वेरीज क्लियर हो जाती हैं। लेकिन इसके लिए सबसे बड़ी चीज क्या होती है, जब सामने वाला पर्सन इसको ट्रेनिंग दे रहा है थ्रू द लेक्चर्स, तो उसको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना चाहिए। और दूसरा जो ऑडियंस है ना वो बोर नहीं होनी चाहिए, तो उसके लिए ना कुछ अच्छा ऑडियो वीडियो विजुअल होना चाहिए जिससे कि ना उनका इंटरेस्ट क्रिएट हो सके। ऐसे नहीं कि घसीटे जैसे वो चले ही जा रहा है लेक्चर्स। सेकंड देखो क्या हो जाता है, ग्रुप डिस्कशन। ग्रुप में बैठ के प्रॉब्लम को सॉल्व करने का ये एक तरीका होता है। तो सेम ग्रुप डिस्कशन में सिचुएशंस डाल देते हैं जो न्यूली अपॉइंटेड होते हैं, और जरूरी नहीं है कि ट्रेनिंग हर बार किसी न्यूली अपॉइंट को दो। पुराने जो सेल्स फोर्स होते हैं या सेल्स पर्सन्स होते हैं उनको ग्रुप में बैठाया जाता है और उनको बोला जाता है कि आपने इस वीक या इस मंथ या इस लास्ट थ्री मंथ्स और सिक्स मंथ्स में क्या क्या सिचुएशंस फेस की और आपने उसको कैसे हैंडल किया, तो आप सब अपना एक्सपीरियंस बताएँ। तो वैसे सिचुएशन में अगर कोई दूसरा बंदा भी आया तो उसके लिए एक रहेगा कि ये इस टाइप की सिचुएशंस आती है, इनसे ऐसे निपटना है। तो उस ग्रुप डिस्कशन में सब क्या करते हैं, अपना इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करते हैं, नॉलेज देते हैं और एक दूसरे के एटीट्यूड्स और ओपिनियंस को समझते हैं। और उसमें एक चीज और ये भी होती है कि सामने वाले ने जैसे उस पर्सन के साथ डील किया तो आपको बिहेवियर पता चलता है मार्केट में कि बायर का बिहेवियर क्या है। तो ग्रुप डिस्कशंस होते हैं इन सब में। इसमें ज्यादा से ज्यादा 20 से 25 नंबर ऑफ ट्रेनीज को रख सकते हैं, क्योंकि 25 से अगर ज्यादा रखे तो पूरा हौच-पौच हो जाएगा और चीजें खराब हो जाती हैं। एक्टिव प्रोसेस है, टू वे प्रोसेस होता है, सब बोलते हैं इसमें। नेक्स्ट देखो सिंडिकेट। सिंडिकेट वर्ड सुना है कभी? क्या होता है सिंडिकेट, बताओ कोई? किसी ने नहीं सुना है सिंडिकेट?
मैम सुना है बट इसका मीनिंग एग्जैक्टली नहीं पता मैम।
एग्जैक्टली नहीं पता। ओके देखो क्या होता है, सपोज तीन से चार लोग हैं, उनके पास कोई प्रॉब्लम्स है, ठीक, अब ना उनको उसका सॉल्यूशन तो मिल नहीं रहा है, तो क्या करते हैं वो, अपन होता है ना, अपन क्या करते हैं, हमको कोई सिचुएशन में हमको नहीं समझ में आता है तो हम क्या करते हैं कि यार किसी एक्सपीरियंस से पूछते हैं, करते हैं कि नहीं करते हैं अपन ऐसे, सामने वाले के पास जाते हैं, अपना प्रॉब्लम बताते हैं और उससे अपना क्या मांगते हैं अपन, सॉल्यूशंस मांगते हैं कि क्या करें। आप लोग जब अपने फ्रेंड सर्कल्स में ही होते होंगे तब आपके पास कोई प्रॉब्लम आती होगी तो आप लोग कॉन्फ्रेंस कॉल में ले लेते हो एक दो फ्रेंड्स को और उसके साथ डिस्कस करते हो। तो उसी को ही जब प्रोफेशनल वे में किया जाता है, जब फोर टू फाइव पर्सन्स बैठते हैं, अपना प्रॉब्लम्स अलाउ करते हैं एक दूसरे को बताना और उस पर डिस्कस करते हैं और सब अपने अपने इनपुट्स देते हैं, यार ऐसे कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं, ये तो वो होता है सिंडिकेट।
आ रहा है समझ में? मतलब एक टाइप का ग्रुप डिस्कशन होता है, लेकिन फोर टू फाइव परसेंट से ज्यादा नहीं, क्योंकि इसमें हम अपनी प्रॉब्लम्स को शेयर करते हैं, तो ज्यादा लोगों के साथ शेयर नहीं की जाती है। और एक तरीके का ये आइस ब्रेकिंग है, मतलब एनकरेज करना है सामने वाले को। आइस ब्रेकिंग मतलब एक जो हिचकिचाहट होती है उसको खत्म किया जाता है। बहुत ध्यान से केयरफुली करते हैं इसको, और उनके साथ ही हम शेयर करते हैं जो उस सिचुएशन में ऑलरेडी आ चुका होगा या उसको एक्सपीरियंस होगा, स्किलफुल। आया सिंडिकेट का मतलब समझ में?
Yes ma'am.
Next है क्विजेस एंड टेस्ट। तो ये तो मेरे ख्याल से एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है क्विज को, है क्या क्विज और टेस्ट को?
No ma'am.
देखो बस इसमें एक चीज याद रखना, क्विज और टेस्ट से तुम बोलोगे ये तो टेस्ट होता है और इसमें से ट्रेनिंग कैसे मिलेगी, तो ये इससे क्या मिलता है, फीडबैक मिलता है। ऑर्गेनाइजेशंस के रिगार्डिंग चीजों का ही क्विज खेला जाता है और टेस्ट किया जाता है, तो एक तरीके का ये फीडबैक होता है, ठीक है। क्या होता है, एक तरीके का ये फीडबैक होता है ट्रेनर और ट्रेनी दोनों के लिए। फिर होता है on the job training, most important, याद रखना, interviews on the job training. इसका एक सिंगल से क्वेश्चन भी प्रिपेयर करना आप लोग, एडवांटेजेस और लिमिटेशंस का। नोट्स तो मैं आपको बताऊंगी और अभी भी एक्सप्लेन करूंगी, बट आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक अच्छा सा ऑन the job training का आंसर एक रेडी करना। देखो ऑन the job training क्या होता है, on the job training, suppose आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में आपका सिलेक्शन हुआ है और उसमें क्या होता है, आपको रियल लाइफ सिचुएशन पे काम करने के लिए भेजा जाता है अपने किसी सीनियर्स के साथ या एक्सपीरियंस्ड पर्सन के साथ। सेल्स फोर्स में ये कॉमन मेथड देखी जाती है, जैसे ही आपने कोई न्यू फर्म या न्यू कंपनी ज्वाइन की तो उसमें टू टू थ्री डेज तक आपको कंपनी का क्या प्रोडक्ट है उसका नॉलेज दिया जाता है, उसके ब्रोशर्स दिए जाते हैं, ये प्रोडक्ट है, ये इसको याद कर लो, इतने प्रोडक्ट्स हैं। अब सेल्स वाली बात है तो अब आपको सेल्स के लिए उतरना पड़ेगा, आपको जॉब तो इसलिए दी गई है। अब क्या होता है उस ट्रेनिंग पीरियड में अब आपको मार्केट पे भेजा जाता है फॉर the sales, मतलब फॉर the field पे भेजा जाता है आपको काम करने के लिए। अब आपको तो पता नहीं है कि क्या करना है, कैसे करना है, बस आपको प्रोडक्ट का नॉलेज दिया गया है दो दिन। तो क्या करते हैं इसमें आपको आपके किसी सीनियर के साथ भेजा जाता है। जब वो जाके सेल करता है तो आपको देखना है कि वो कैसे ऑर्डर्स ले रहा है, वो कैसे सेल कर रहा है, वो कैसे लोगों की क्वेरीज सॉल्व कर रहा है, वो कैसे लोगों को मोटिवेट कर रहा है फॉर the selling. तो ये कोई क्लासरूम ट्रेनिंग नहीं होती है, ये लाइव सिचुएशन पे ट्रेनिंग दी जाती है। इसमें लोगों को पता चलता है कि लोगों को कैसे हैंडल करना है, या अगर मशीन्स वगैरह हैं तो कौन सी मशीन्स कैसे ऑपरेट करनी है। तो इसका पूरा सक्सेस डिपेंड करता है आपके इमीडिएट सुपरवाइजर के साथ। जो सुपरवाइजर आपके साथ है, जो आपको ट्रेनिंग दे रहा है, वो इमीडिएट सुपरवाइजर, क्योंकि वो ही एक्टिव पार्ट लेता है आपके ट्रेनिंग प्रोग्राम में। ये ना बहुत चीप और कन्वीनियंट मेथड होता है, कोई सेपरेट उसके लिए क्या होता है इक्विपमेंट या एकोमोडेशन की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि आप खुद उसमें एक्टिव पार्ट लेते हैं, साथ जाके रियल लाइफ सिचुएशन देखते हैं। इसमें कोई यूनिफॉर्मिटी नहीं होती, एक जैसी चीजें नहीं होती, क्योंकि आपका सेल्स आपको करना है तो आपका फील्ड, आपका वे सब कुछ चेंज होते जा रहा है। और इसमें इंडिविजुअल परफॉर्मेंस को किया जाता है, क्योंकि जब आप अपने किसी सुपरवाइजर के साथ जाते हैं तो एक हो सकता है कि आपको वो वहां पे बोल दे कि नेक्स्ट सेल अब आप करेंगे, आपने मुझे देखा कि मैंने दो तीन बार कैसे डील किया, तो इमीडिएटली आपको एक्सपीरियंस मिलते जाता है, इमीडिएट आपको पता चलते जाता है कि आप कहाँ गलत हैं, आपका एवेल्यूएशन होता जाता है। ये हो गया ऑन the job training. अब देखो एक होता है off the job. Off the job क्या होता है, कोई बताएगा मेरे को? ये तो ऑन the job था, अब सोचो ऑफ the job क्या होगा। जस्ट अपोजिट होगा। देखो इसमें लाइव ट्रेनिंग दी जाती है, रियल सिचुएशन, ये जस्ट अपोजिट। जब आपको फर्दर नॉलेज देना रहता है या एक्सपीरियंस, तो कुछ ट्रेनिंग कोर्सेज होते हैं जो ऑर्गेनाइजेशन में जिसमें हम है ना काम कर रहे हैं, उसके अलावा ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट होते हैं, उनके कुछ कोर्सेज होते हैं वो कंप्लीट करने पड़ते हैं। जैसे केस स्टडीज मेथड होते हैं, group discussions, brainstorming sessions, seminars, या कंपनी ऑर्गेनाइज करवाती है दूसरों को बोल के, या कभी-कभी कंपनी अपने तरफ से भेजती है बाहर off the job training method, अपने जॉब से हटके off the job. On the job मतलब जॉब में रह के लाइव, और ऑफ the job मतलब अलग से, उस ऑर्गेनाइजेशन से नहीं, ऑर्गेनाइजेशन आपको कहीं और भेज रही है। क्लियर हुआ इसका मतलब?
इसमें केस स्टडी, सेमिनार्स वगैरह आते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, एक होगा केस स्टडीज। तो ये एक काइंड ऑफ आपके बुक में दिया होगा केस स्टडीज, तो ये kind of off the job training है। केस स्टडीज में क्या होता है, जो एक्सपीरियंस्ड पर्सन्स होते हैं वो लोग अपना रियलिस्टिक सिचुएशंस को आपके साथ शेयर करते हैं। अगर किसी सेलिंग में या किसी टाइम में किसी को कोई प्रॉब्लम आती है तो उसका एक केस स्टडी बना के उसको बताया जाता है कि कंपनी ने इसको ऐसे ऐसे सॉल्व किया था, तो केस स्टडीज बताई जाती है। रोल प्लेइंग समझते हैं बेटा आप लोग? रोल प्ले, सिचुएशंस को परफॉर्म करना, रोल प्ले करना, ये काइंड ऑफ एक एक्टिविटी होती है, फॉर द फन वे के लिए ली जाती है, ठीक है। रोल प्लेइंग एक होता है पैनल, पैनल में बैठाते हैं और पैनल होते हैं, मीटिंग्स लेते हैं, हर डिपार्टमेंट के कुछ कुछ पर्सन्स आते हैं और वो क्या करते हैं, एक एक नीड होती है एक, हाँ, जब अपन किसी जॉब में जाते हैं तो हमको ना मंथली वाइज हमारे कुछ क्वेरीज आती हैं, एक पैनल बैठता है, हम उनके साथ अपने प्रॉब्लम शेयर करते हैं और वो हमको उसका सॉल्यूशन बताते हैं, या हम जो प्रॉब्लम्स पर्सनली फेस करते हैं तो उसके लिए भी वो हमको इंफॉर्मेशन देते हैं, ब्रोशर से रिगार्डिंग, प्रोडक्ट से रिगार्डिंग, डिपार्टमेंट वाइज होता है ये सब। तो एक पैनल बैठता है, फिर सेल्स मीटिंग्स या कॉन्फ्रेंसेस की जाती हैं, कॉन्फ्रेंसेस में न्यू चीज़ों को बताई जाती हैं, कंपनी के ओनर्स के साथ मिलवाया जाता है, एक शॉपिंग कोर्स करवाया जाता है, एक काइंड ऑफ अवेयरनेस दी जाती है। शॉपिंग कोर्स मीन्स अवेयरनेस दी जाती है मार्केट में कि आप उसके बायर बन के जाओ और प्रोडक्ट को खरीदो, शॉपिंग कोर्स। फिर कुछ टीचिंग मशीन्स होती हैं, प्रोग्राम्ड लर्निंग्स होते हैं, जैसे आजकल वो गूगल के कोर्सेज चल रहे हैं ना ऑनलाइन, ऑलरेडी रिकॉर्डेड है, प्रोग्राम्ड लर्निंग, तो ऐसे कुछ कोर्सेज होते हैं। तो ये टाइप ऑफ काइंड्स है, ठीक है। इसके अलावा दो तीन आप ऐड कर सकते हैं, जो कंपनी के जो बुलेटिन्स छपते हैं ना मंथली मंथली, कंपनी ने इतना अचीव किया। देखो कंपनी के बहुत सारे ब्रांचेस होते हैं, डिपार्टमेंट्स होते हैं, तो जहाँ ब्रांच में बन रहा है तो वो लोग क्या करते हैं, जो भी वो लोग अचीव करते हैं ओवरऑल, सपोज अगर एक कंपनी का ओवरऑल इंडिया में कुछ है बिजनेस फैला हुआ है और हर देश में, सॉरी हर सिटी में उसका बिजनेस है, तो हर सिटी में जो कुछ कुछ नया हो रहा है तो उसका एक बुलेटिन रेडी करवाना और दूसरों के साथ उसको शेयर करना और उनको ट्रेनिंग देना कि वो भी ये सब काम कर सकते हैं। तो ये various methods of training for sales force है। थर्टीन कुछ फिफ्टीन पॉइंट्स होंगे, आप ट्वेल्व थर्टीन तक में भी एग्जाम में आप कर सकते हैं। क्लियर है यहाँ तक?